गुज़श्ता लेसन में हमने WordPress इंस्टॉल किया था और अब फाइनली इस लेसन में हम WordPress के बैक एंड में अपने एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट के साथ लॉगिन करेंगे ताकि हम WordPress का इस्तेमाल शुरू कर सकें। तो उसके लिए एक वेब ब्राउज़र विंडो में अपनी डोमेन एंटर कीजिए, जो हमारे केस में b w w p dot x y z है। इसके बाद slash w p dash admin, ये WordPress का एक स्टैंडर्ड एडमिन लॉगिन URL है जो आपकी डोमेन के बाद स्लैश लगा के उसके बाद w p dash admin enter करके आता है। इस एड्रेस पे आप विज़िट करेंगे तो आपको WordPress का लॉगिन पेज आएगा। यहाँ अपना यूज़र नेम एंटर कीजिए और अपना जो आपने सेटअप करते वक्त WordPress का एडमिन अकाउंट का पासवर्ड रखा था वो एंटर कीजिए, रिमेंबर मी भी कर दीजिए और लॉगिन कर। लॉगिन करने के बाद आप आ जाएंगे WordPress डैशबोर्ड में। यहाँ से हमारा WordPress को इस्तेमाल करने का सफ़र शुरू होता है। अभी हम WordPress के इंटरफेस को थोड़ा देखते हैं और उसके कुछ बेसिक कॉन्फ़िगरेशंस देख लेते हैं। ये आपका डैशबोर्ड है, यहाँ आपको साइट के बारे में कुछ बेसिक मालूमात मिलती हैं और मैं उमूमन इन तमाम विजिट्स को या तो डिसमिस कर देता हूँ या इन्हें यहाँ से स्क्रीन ऑप्शन से आके हाइड कर लेता हूँ। मुझे एट अ ग्लांस क्या हो रहा है, एक पोस्ट है, एक कमेंट है, एक पेज है, ये देखने की ज़रूरत नहीं है। एक्टिविटी के रिसेंटली क्या पब्लिश हुआ, क्या कमेंट्स आए, उसकी भी मुझे फ़िलहाल देखने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरे लिए एक डिस्ट्रैक्शन होती है। क्विक ड्राफ्ट, जहाँ मैं क्विकली एक पोस्ट का ड्राफ्ट कंपोज कर सकूँ, उसकी भी मुझे ज़रूरत नहीं है। WordPress की इंडस्ट्री के आसपास क्या इवेंट्स हो रहे हैं, क्या न्यूज़ है, इसमें भी मेरा कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं है, मैं इसे भी डिसमिस कर देता हूँ। साइट हेल्थ की इंफॉर्मेशन, ये WordPress का एक नया फीचर है, ये आपकी साइट को मॉनिटर करता है और उसके बाद उसकी साइट की हेल्थ के मुताबिक अगर कुछ सजेशंस होती हैं उसे बेहतर बनाने के लिए तो वो यहाँ आपको शो करता है। इसे ऑन रखना मेरे ख्याल में एक अच्छा आइडिया है। अपडेट्स में हमें WordPress में मौजूद themes और plugins के अपडेट्स मिलते हैं, यहाँ से हम उन्हें बल्क में अपडेट कर सकते हैं। पोस्ट सेक्शंस में हम WordPress की ब्लॉग पोस्ट्स को ऐड कर सकते हैं, नई पोस्ट लिख सकते हैं, किसी मौजूदा पोस्ट को एडिट कर सकते हैं। मीडिया सेक्शन में WordPress की मीडिया लाइब्रेरी देखी जा सकती है, जहां इमेजेस और अपलोडेड फाइल्स वगैरह आपको तमाम मुयस्सर होती हैं। पेजेस सेक्शन में WordPress के कंटेंट का एक कोर हिस्सा आपकी वेबसाइट के जो मेजर वेब पेजेस हैं वो मैनेज किए जाते हैं। कमेंट सेक्शन आपको तमाम पोस्ट पे किए जाने वाले तमाम कमेंट्स की एक एक जगह लिस्ट मुहैया करता है, जहां आप उन कमेंट्स को approve, delete, mark as spam वगैरह कर सकें।
अपीयरेंसेस सेक्शन में हम थीम, विजेट्स, मेन्यूज़, बैकग्राउंड वगैरह मैनेज करते हैं। इसे हम डिटेल में आगे देखेंगे। प्लगइन सेक्शन में हम प्लगइन्स की लिस्ट भी देख सकते हैं और नए प्लगइन इंस्टॉल भी कर सकते हैं, पुराने वालों को डिलीट भी कर सकते हैं और कुछ प्लगइन्स की सेटिंग्स भी यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। यूज़र्स सेक्शन में आएँ तो यहाँ आपको WordPress के बैक एंड को इस्तेमाल करने वाले तमाम यूज़र्स की लिस्ट मिलेगी और कुछ साइट्स में जिस तरह ई कॉमर्स साइट्स हो गई उसमें आपको कस्टमर्स की लिस्ट भी यहीं पे मिलेगी। यूज़र एडमिनिस्ट्रेटर है या कस्टमर है या एडिटर है, वो रोल की बेसिस पे हमें पता चलेगा और हम किसी यूज़र का यहाँ से रोल चेंज भी कर सकते हैं, यूज़र की इंफॉर्मेशन को एडिट भी कर सकते हैं और योर प्रोफाइल में आके हम अपना प्रोफाइल एडिट कर सकते हैं, उसे देख लेते हैं। यहाँ एक टूल बार वाली ऑप्शन जो है, show tool bar when viewing the site, उसका मकसद आपको दिखा देता हूँ। हम अगर अपनी साइट पे आएँ तो अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे साइट पे लॉगिन हुए हुए हैं और आप फ्रंट एंड पे वेबसाइट देख रहे हैं तो भी टॉप पे ये एक एडमिन बार नज़र आएगी। अगर इस ऑप्शन को हम डिसेबल कर दें और प्रोफाइल अपडेट करें तो यहाँ से ये एडमिन बार चली जाएगी। लेकिन इसके काफ़ी फ़वाइद होते हैं और मैं इसे रखना ज़्यादा मुफीद समझता हूँ अक्सर केसेस में। यहाँ आप अपना नाम एंटर कर सकते हैं। अभी यहाँ पे मेरा स्मॉल एच के साथ हारून नाम लिखा आ रहा है, जो मेरा यूज़र नेम है, जो जब हमने अकाउंट बनाया था तो सेटअप किया था। जब मैं नाम चेंज करूँगा और अपना निक नेम भी अपनी मर्ज़ी का रख सकूँगा और अपने नाम को डिस्प्ले करने का तरीका डिसाइड कर सकूँगा तो ये देखिए यहाँ पे नाम वो अपडेट होएगा। आप WordPress में कहीं भी अगर मुझे एज अ यूज़र कहीं रेफ़र करना है तो वो इस नाम से WordPress करेगा। अपना ईमेल भी मैं यहाँ चेंज कर सकता हूँ, जो मुझे अभी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपनी वेबसाइट का एड्रेस भी यहाँ लिख सकता हूँ और मेरी वेबसाइट चूँकि ये नहीं है इसलिए मैं यहाँ कुछ और एड्रेस लिख सकता हूँ, या मैं चाहूँ तो किसी सोशल मीडिया का भी एड्रेस लिख सकता हूँ या इसे खाली भी छोड़ सकता हूँ। बायोग्राफिकल इन्फो में मैं अपने बारे में चंद अल्फाज लिख सकता हूँ। Haroon is the instructor of the Build with WordPress course by Extreme Commerce. मेरी प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे चेंज करने का फीचर मौजूद नहीं है। WordPress की एक रिलेटेड सर्विस है जिसका नाम है ग्रेविटार। ग्रेविटार मुखफ़्फ़ है ग्लोबली रिकग्नाइज्ड एवेटार का। ग्रेविटार डॉट कॉम पे जाके आप अपने ईमेल एड्रेस के साथ किसी भी पिक्चर को एसोसिएट कर सकते हैं। बहुत आसान है, ग्रेविटार डॉट कॉम पे जाएं, अपना एक अकाउंट सेटअप करें, उस अकाउंट में ईमेल एड्रेस ऐड करें। उस ईमेल एड्रेस को ऐड करने पे उस ईमेल एड्रेस पे एक ईमेल जाएगी जिसमें एक कंफर्मेशन का लिंक होगा, उसे कंफर्म करें। उसके बाद ग्रेविटार में आप एक इमेज अपलोड करें तो आपके पास ऑप्शन आएगी कि उस इमेज को आप किसी भी ईमेल एड्रेस का ग्रेविटार सेट कर सकते हैं।
मैंने ग्रेविटार में Haroon at happy dot cloud के ईमेल एड्रेस के साथ ये इमेज एसोसिएट किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे ये नज़र आ रहा है। और यहाँ से मैं अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकता हूँ और अपने इस अकाउंट को अगर वो किसी भी और कंप्यूटर से दुनिया में कहीं भी लॉग्ड इन है, उसे लॉग आउट भी कर सकता हूँ। और एक चीज़ मैं भूल ही गया, यहाँ WordPress के इस एडमिन एरिया का मैं कलर स्कीम भी चेंज कर सकता हूँ। मुझे मिडनाइट कलर स्कीम पसंद है, ये सेलेक्ट करके मैं अपडेट प्रोफाइल करूँगा तो मेरे प्रोफाइल में तमाम चेंजेस अप्लाई हो जाएंगी। इन ऑप्शंस की आपको कोई ख़ास ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। आगे हम आते हैं टूल्स पे, बाद में बात करेंगे। WordPress के कुछ रिलेटेड इंपॉर्टेंट टूल्स यहाँ पे आपको मिलते हैं। और settings पे आ जाएँ तो सबसे पहले general settings देखते हैं। यहाँ पे आप साइट का टाइटल सेलेक्ट कर सकते हैं, साइट की टैगलाइन जो कुछ themes कुछ जगहों पे शो करते हैं, वैसे इसकी कोई लाजिम ज़रूरत नहीं होती, ये भी आप सेट कर सकते हैं। इसे हम सेट कर देते हैं a WordPress course by Xtreme Commerce. Website address और साइट एड्रेस को कभी छेड़ने की ज़रूरत नहीं है अनलेस कि आपको पता हो कि आप क्या कर रहे हैं। एडमिन ईमेल एड्रेस को भी छेड़ने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। हाँ, अगर आप की साइट किसी और ने सेटअप किया और आप चाहते हैं कि उस साइट की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन ईमेल्स किसी और एड्रेस पे जाएं तो वो यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। सेट करने के बाद आपको वो कंफर्म करना पड़ेगा। अगर आप एनी वन कैन रजिस्टर वाली ऑप्शन को इनेबल करेंगे तो आपकी website पे कोई भी यूज़र आके रजिस्टर कर सकेगा। उसके पास साइट के कंटेंट को एडिट करने की कोई ऑप्शन नहीं होगी, वो सिर्फ सब्सक्राइबर के रोल के तौर पे रजिस्टर होगा, यानी वो साइट पे किसी किस्म की कोई चेंज, किसी किस्म का कंटेंट ऐड, रिमूव, एडिट या डिलीट नहीं कर सकता। न्यू यूज़र का डिफ़ॉल्ट रोल सब्सक्राइबर होता है। अगर आपने मिसाल के तौर पर न्यू यूज़र का डिफ़ॉल्ट रोल एडिटर रख दिया तो कोई भी अगर नया अकाउंट रजिस्टर करता है तो वो साइट का कंटेंट एडिट कर सकेगा। हम इसे सब्सक्राइबर ही रहने देते हैं और हम इस ऑप्शन को फ़िलहाल डिसेबल रखते हैं ताकि कोई भी अभी रजिस्टर ना कर सके। साइट की लैंग्वेज आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। टाइम जोन आपको अपने कंट्री के हिसाब से सिलेक्ट करनी चाहिए। मैं चूँकि कराची में हूँ इसलिए मैं यहाँ कराची सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप अपने सिटी का नाम यूज़ कर सकते हैं या डायरेक्टली टाइम जोन यूज़ कर सकते हैं। डेट फॉर्मेट भी आप अपनी मर्ज़ी का सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे अगर अगस्त फोर्थ ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं पसंद तो मैं twenty twenty dash zero eight dash zero four select कर सकता हूँ। टाइम फॉर्मेट भी आप अपनी मर्ज़ी का चूज़ कर सकते हैं और वीक का स्टार्टिंग डे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे इन ऑप्शंस को चेंज करने की कोई ज़रूरत महसूस नहीं होती। इसे सेव करने के बाद हम writing settings पे आते हैं। यहाँ आप WordPress की डिफ़ॉल्ट कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। इस चक्कर में पड़ने की भी ज़रूरत नहीं है। writing सेक्शन में कोई ऐसी ऑप्शन नहीं है जिसकी हमें अभी ज़रूरत पड़े, तो आगे जैसे हमें इस कोर्स में इन ऑप्शंस में से किसी की ज़रूरत पड़ी तब हम उसे भी देख लेंगे। रीडिंग सेक्शन का सबसे पहला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ हम बताते हैं कि WordPress बाय डिफ़ॉल्ट आपकी साइट के विजिटर को क्या दिखाएगा जब वो आपकी डोमेन नेम पे विजिट करेगा। आपकी लेटेस्ट पोस्ट्स की लिस्ट, जो ब्लॉग टाइप की वेबसाइट्स के लिए एक मुनासिब फीचर है, या आपकी साइट का कोई पेज जिसमें आप साइट पे क्रिएट हुआ हुआ पेजेस के सेक्शन में कोई भी पेज सेलेक्ट कर सकते हैं। ये एक बाय डिफ़ॉल्ट सैम्पल पेज आता है, अगर मैं इसे सेलेक्ट करूं तो कोई भी अगर वेबसाइट को विज़िट करेगा उसे पोस्ट की लिस्ट की जगह जो अभी हमें यहाँ दिखाई दे दे रही है, जिस तरह हेलो वर्ल्ड पोस्ट है यहाँ, उसकी जगह उसे सैम्पल पेज मिलेगा। इस केस में अगर आपने साइट पे ब्लॉगिंग भी करनी है तो आपको एक और पेज क्रिएट करके उसे ब्लॉग पेज के तौर पे असाइन करना होगा। अभी हमारा चूँकि सिर्फ एक सैम्पल पेज ही पब्लिश्ड है, इसलिए यहाँ पे हमारे पास कोई और पेज सिलेक्ट करने की ऑप्शन नहीं है, तो ये हम बाद में देख लेंगे। यहाँ आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि ब्लॉग पेजेस पे एक वक्त में कितनी पोस्ट शो होती हैं और आपकी ब्लॉग की आर एस एस फीड एक वक्त में कितने आइटम शो करती है। उसके अलावा फीड में आपकी पोस्ट का फुल टेक्स्ट आ रहा होगा या सिर्फ समरी आ रही होगी, यह भी आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। आर एस एस फीड एक ऐसा मेथड है जिसके ज़रिए दूसरी साइट्स या दूसरे प्रोग्राम्स आपकी साइट की पोस्ट्स के अपडेट्स रिसीव कर सकते हैं। सर्च इंजन विजिबिलिटी, अगर हम एक साइट पे डेवलपमेंट में काम कर रहे हैं जिस दौरान हम साइट पे ऐसा कंटेंट अपडेट करते रहेंगे जो हम नहीं चाहते कि कोई गूगल पे सर्च कर सके, तो ये option discourage search engines from indexing this site enable करना एक अच्छा आइडिया है। लेकिन याद रहे कि जब आपकी साइट पे सारा कंटेंट कंप्लीट हो जाए और उसे आप लॉन्च करने लगें तो इस ऑप्शन को डिसेबल करना मत भूलिएगा, वरना गूगल आपकी साइट के कोई रिजल्ट शो नहीं करेगा। मैं फ़िलहाल इसे यहाँ पे चेंजेस को सेव कर लेता हूँ कि अभी हम इस साइट पे काम कर रहे हैं, इस दौरान हमें इस कंटेंट को सर्च इंजन में लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद डिस्कशन ऑप्शंस में ये जो पहली दो ऑप्शंस हैं इन्हें डिसेबल करना बहुत ज़रूरी है, वरना कमेंट्स में बहुत सा स्पैम आना शुरू हो जाता है। ये WordPress के कुछ पुराने फीचर्स थे जो अब रेलेवेंट नहीं है। कोई भी रिस्पेक्टेबल WordPress साइट इन दो फीचर्स को इनेबल नहीं रखती। तीसरी ऑप्शन, अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी पोस्ट पे आके कमेंट कर सकें तो इसे इनेबल रखें, अगर आप नहीं चाहते कि वो कमेंट कर सकें तो इसे डिसेबल करना बेहतर रहता है ताकि आपकी साइट पे स्पैम ना आए। बाकी ये कुछ कमेंट्स की सेटिंग्स हैं जो आपको पढ़ने पे उनके बारे में ख़ुद पता चल जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट हो सकती हैं आपके यूज़ केस में, कुछ नहीं हो सकती। हमें इस कोर्स के दौरान जैसे जैसे इनमें से किसी ऑप्शन की ज़रूरत पड़ी हम उसे देखते रहेंगे। अब हम देखते हैं मीडिया की ऑप्शंस को। तो इनमें WordPress बाय डिफ़ॉल्ट जब भी हम WordPress पे कोई इमेज अपलोड करते हैं तो उसके मुख्तलिफ़ साइजेस जनरेट कर देता है, ताकि अगर किसी लिस्ट में एक पोस्ट छोटे इमेज के साथ दिखाई जानी चाहिए तो उसमें छोटा इमेज ही इस्तेमाल हो रहा हो, उसमें बड़ा इमेज रीसाइज़ होकर इस्तेमाल ना हो रहा हो। तो इसमें तीन साइजेस WordPress में डिफ़ॉल्ट आते हैं, थंबनेल, मीडियम और लार्ज। इनका ज़्यादा यूज़ हम आगे जब हम साइट्स को डेवलप कर रहे होंगे तब देखेंगे। फ़िलहाल यहाँ भी किसी ऑप्शन को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। permalinks ये डिफ़ाइन करते हैं कि हम WordPress पे किसी पोस्ट को अगर विज़िट करते हैं तो उसमें उसका लिंक क्या इस्तेमाल होता है। ये चंद फॉर्मेट यहाँ पे ऐसे मौजूद हैं जिनमें डेट का इस्तेमाल हो रहा है, मंथ का इस्तेमाल हो रहा है या किसी रैंडम नंबर या पोस्ट के आईडी का इस्तेमाल हो रहा है।
इनमें जो मैं सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ वो सिंपली पोस्ट नेम वाली ऑप्शन है, यानी आपकी डोमेन नेम स्लैश पोस्ट के नाम से जनरेट हुआ हुआ एक लिंक का हिस्सा। यानी अगर पोस्ट का नाम सैम्पल स्पेस पोस्ट है तो स्पेस के मैं कैरेक्टर की बात कर रहा हूँ, यानी जो स्पेस बार दबाने पे आता है, तो ये सैम्पल डैश पोस्ट के नाम से ये लिंक बन जाएगा क्योंकि लिंक्स में स्पेसेस अलाउड नहीं होती। तो ये पोस्ट नेम सेलेक्ट करने के बाद सेव चेंजेस करना मत भूलिएगा। और आखिर में हम आ जाते हैं प्राइवेसी पॉलिसी पे। आजकल बहुत से लॉज की वजह से वेबसाइट्स पे प्राइवेसी पॉलिसी रखना एक बहुत लाजिम जुज़ है और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। WordPress बाय डिफ़ॉल्ट एक प्राइवेसी पॉलिसी पेज जनरेट कर देता है। आप उसे यहाँ पे यूज़ दिस पेज करें तो वो आपके प्राइवेसी पॉलिसी पेज के तौर पे सेट हो जाता है। लेकिन ये याद रहे कि ये पेज बाय डिफ़ॉल्ट जब आप WordPress इंस्टॉल करते हैं तो पब्लिश नहीं हुआ होता, ये एक ड्राफ्ट होता है। इसे एडिट करके इसे रेलेवेंट प्राइवेसी पॉलिसी से अपडेट करना और इसे पब्लिश करना ये आपकी ज़िम्मेदारी है। अब हम अपीयरेंस सेक्शन में कुछ ऑप्शंस को देख लेते हैं। अपीयरेंसेस में themes में आके हम अपना WordPress का थीम सिलेक्ट कर सकते हैं। थीम बेसिकली साइट के डिज़ाइन को डिक्टेट करता है। अगर हम यहाँ एक मुख्तलिफ थीम को एक्टिवेट करें तो साइट का डिज़ाइन बदल जाता है। कस्टमाइज़ पे क्लिक करने पे आप WordPress के कस्टमाइज़र इंटरफेस में आ जाएंगे, जो WordPress के नॉर्मल डैशबोर्ड इंटरफेस से कुछ मुख्तलिफ है। इस इंटरफेस में आपकी साइट की अपीयरेंस से रिलेटेड बहुत सी ऑप्शंस मौजूद हैं। उन्हें आप एक एक सेक्शन में जाके एक्सप्लोर भी कर सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं। इनमें से ज़्यादातर ऑप्शंस को जिनकी हमें कोर्स में ज़रूरत पड़ी हम काम करते हुए देखेंगे, और इनमें से बहुत सी ऑप्शंस की हमें ज़रूरत इस वजह से नहीं पड़ेगी क्योंकि हम जिस तरीके से वेबसाइट्स बिल्ड करेंगे उसमें हमारी थीम पे डिपेंडेंस बहुत कम होगी और हमारी पेज बिल्डर पे डिपेंडेंस ज़्यादा होगी। हम एलिमेंटर के नाम से एक बहुत मशहूर WordPress का पेज बिल्डर है, वो इस्तेमाल करते हुए वेबसाइट्स बनाएंगे और एलिमेंटर के ज़रिए ऐसे फीचर्स इम्प्लीमेंट करेंगे जो उमूमन WordPress में थीम के ज़रिए इम्प्लीमेंट किए जाते थे। तो ये था WordPress का एक बैक एंड ओवरव्यू, WordPress इंस्टॉल करने के बाद कॉन्फ़िगरेशन के प्रोसेस का एक ओवरव्यू। अब अगले सेक्शन में हम WordPress में कंटेंट अपलोड, पब्लिश और इंपोर्ट करने के बारे में सीखेंगे।